नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Rajiv Gandhi proudyogiki vishwavidyalay Bhopal के diploma engineering के student अपना exam form kaise fillup करें, उसका क्या प्रोसेस है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम उसी की जानकारी आपको देने वाले हैं। तब आप इस वीडियो को पूरा देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि हमारे चैनल पे जो भी नई अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको दोस्तों rgpv_diploma.in search करना है। जब सर्च करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने सबसे पहले ओपन होगा, जिसमें एक सबसे पहले इम्पोर्टेंट अलर्ट का नोटिफिकेशन मिलेगा, जिसमें यूनिवर्सिटी की जो भी नई नई अपडेट होती है वो आपको इस जगह पे मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि एग्ज़ाम फॉर्म की जो लास्ट डेट है विदाउट लेट फीस वो कब तक है, और एग्ज़ाम फॉर्म कब तक फिलअप कर सकते हैं, और जो इनका एग्ज़ाम संबंधित इंस्ट्रक्शन होता है उन सभी की जानकारी आपको मिल जाएगा। एक ऑप्शन आपको कट करने का मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको लॉगिन करने का एक पेज मिलेगा, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन है। उसमें यूज़र आईडी फिलअप करने के लिए बोला जा रहा होगा और पासवर्ड फिलअप करने के लिए बोला जा रहा है। यूज़र आईडी आपका एनरोलमेंट नंबर होता है और पासवर्ड जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे क्रिएट किया होगा उसको फिलअप करना है। आप अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड को फिलअप करके लॉगिन हो जाए। इस पोर्टल में लॉगिन हो जाते हैं तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस सबसे पहले शो होगा, जहाँ पे आपको टाइमिंग मिल जाएगा और यूनिवर्सिटी का जो भी एग्ज़ाम रिलेटेड या क्वेश्चन पेपर संबंधित अपडेट आते हैं आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शन के रूप में मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इम्पोर्टेंट नोटिस का ऑप्शन है। अब आपको दोस्तों एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा स्टूडेंट सर्विस का, उसके जस्ट बगल में हेल्प डेस्क मिल जाएगा। तब आपको स्टूडेंट सर्विसेज पे क्लिक कर देना है। जब आप स्टूडेंट सर्विसेज पे क्लिक करते हैं तब दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। एक आपको ऑप्शन मिलेगा एग्जामिनेशन फॉर्म, उसके जस्ट नीचे मिलेगा fill exam form, apply, रिवल, retotal, बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। अब आपको फिल एग्ज़ाम फॉर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, जहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन के रूप में कुछ बेसिक जानकारी दिया जाएगा, जो कि छात्र एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप करते समय अगर ट्रांजैक्शन फेल्ड हो जाता है तो बहुत सारे छात्रों का हमें कमेंट आता है कि सर अब हम क्या करें। तब आप इस इंस्ट्रक्शन को पढ़ लें, आपको यहाँ पे हेल्प मिल जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यदि आपके खाते से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते टाइम ट्रांजैक्शन फेल्ड शो होता है और परीक्षा का जो शुल्क होता है आपके खाते से कट जाता है, तब आपको फॉर्म को दोबारा फिलअप नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों आपका फॉर्म बाद में अगले दिन सबमिट हो जाएगा।
कहने का मतलब है दोस्तों कि 24 घंटे में वह ट्रांजैक्शन अपडेट हो जाएगा और यूनिवर्सिटी के खाते में चला जाएगा और आपका एग्ज़ाम फॉर्म सबमिट हो जाएगा। अगर दोस्तों ऐसा नहीं होता है तब आप कस्टमर केयर को कांटेक्ट करके उस ट्रांजैक्शन का रिपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे में स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करेंगे तब आपको आपका एनरोलमेंट नंबर और एग्ज़ाम का सीज़न का ऑप्शन मिलेगा। जस्ट उसके बगल में सर्च का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च करते हैं तब दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, जहां पे आप देख सकते हैं कि आपका पूरा जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन होता है उसकी जानकारी मिल जाएगा। नीचे में आपका जो सेमेस्टर है और जो स्टूडेंट है रेगुलर हैं कि प्राइवेट हैं, उन सभी की जानकारी आपको मिल जाएगी। अब नीचे में दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तब आपको वहाँ पर क्वेश्चन पेपर के बारे में जानकारी मिलेगा, जो कि कुछ इस प्रकार का होगा। अब नीचे में थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो फीस डिटेल मिल जाएगा, जितना आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शंस, मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाएंगे। आपके पास जो भी पेमेंट मोड्स अवेलेबल हो उससे आप पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके का फीस स्ट्रक्चर होगा। सेमेस्टर फीस जो है, मार्कशीट फीस है, फॉरवर्ड फीस है, टोटल फॉरवर्ड फीस क्या है, yearly fees, sports fees, development fees, cultural fees, बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। अब नीचे में थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेना है। अब आप देख सकते हैं कि एक पेमेंट्स मोड्स का ऑप्शन मिलेगा, जहां पे आपको यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की नेट बैंकिंग का ऑप्शन मिलेगा। अब आप उस पर जब क्लिक करते हैं तब आपको दोस्तों तीन ऑप्शंस मिलेंगे, जो कि कुछ इस प्रकार का होगा, जिसमें सबसे पहले यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की नेट बैंकिंग है, पंजाब नेशनल बैंक का भी नेट बैंकिंग है। अब एक नया पेमेंट मोड ऐड किया गया है जो कि H D F C pay you बीच का है। इससे दोस्तों H D F C pay you बीच पे जब आप क्लिक करते हैं तब आपको credit card, debit card, net banking किसी भी बैंक का आप सेलेक्ट करके पेमेंट कर सकते हैं। इतने सारे मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाएंगे। यूनियन बैंक को आप सेलेक्ट करते हैं तब आप यूनियन बैंक की नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं। पीएनबी से सेलेक्ट करते हैं तब पंजाब नेशनल बैंक की नेट बैंकिंग से आप पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एच डी एफ सी का सेलेक्ट करते हैं तब आप बहुत सारे ऑप्शन से पेमेंट कर सकते हैं। अब आपके पास जो भी पेमेंट गेटवे हो उसको आप सेलेक्ट कर लें।
उसके बाद दोस्तों पेमेंट गेटवे को सेलेक्ट करने के बाद नीचे में स्क्रॉल करेंगे तो फिर से आपको इंस्ट्रक्शन मिलेगा कि पेमेंट करने के बाद अगर आपका पेमेंट फेल्ड होता है और पैसे आपके खाते से कट जाते हैं तो दोबारा आपको पेमेंट नहीं करना है, क्योंकि अगर आप दोबारा पेमेंट करते हैं तब आपका जो पेमेंट है वह रिफ़ंड नहीं होगा। और अगर आप पेमेंट नहीं करते हैं तो अगले 24 घंटे में आपका जो फॉर्म है फॉरवर्ड कर दिया जाएगा यूनिवर्सिटी के द्वारा। अब नीचे में अगर आपको किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम आता है तो हेल्प लाइन नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अब नीचे में स्क्रॉल करना है, एक टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स मिलेगा, उसको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, उसके बाद वहाँ पे भी एक घोषणा डिक्लेरेशन का फॉर्म मिलेगा, उसको भी क्लिक करके गो फॉर ऑनलाइन पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप पेमेंट करने के लिए क्लिक करते हैं तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, जहाँ से आपको पेमेंट गेटवे पे क्लिक कर दिया जाएगा। आप वहाँ से अपना जो भी पेमेंट गेटवे होगा उसको सेलेक्ट करके पेमेंट कर लें। तो दोस्तों जैसे ही आप पेमेंट कर लेते हैं तब आपके सामने कुछ इस तरीके का रसीद जनरेट होगा, आप इसको प्रिंट आउट ले लें। इन फ्यूचर अगर आपका फॉर्म फॉरवर्ड नहीं होता है या किसी भी प्रकार का टेक्निकल इशू होता है तब आप इस फॉर्म से क्लेम कर सकते हैं। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।